So hello friend, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड आज हम करने वाले कुछ इस टाइप का butterfly ग्लोइंग photo editing जो दिखने में काफ़ी मस्त लग रहा है, आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो। ये एडिटिंग को सीखने के लिए आप वीडियो को पूरा एंड तक देख लेते हो तो आप भी ऐसा photo editing करना सीख जाओगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को एक लाइक कर दो एंड चैनल पर पहली बार आएगा गाइस तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लो। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम Lightroom ऐप को ओपन कर लेते हैं एंड Lightroom ऐप को ओपन कर लेने के बाद यहाँ पर आपको प्लस वाला एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो प्लस वाला ऑप्शन पे क्लिक करके जो भी फोटो आपको एडिट करना है उसको ओपन कर लेना है। ओके, तो गाइस यहाँ पर हमारा जो फोटो है ओपन हो गया है Lightroom में। तो Lightroom में फोटो ओपन हो जाने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इसके सबसे पहले आपको इफेक्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक करना होगा आपको एंड इसके डी को कम कर लेना आपको, ठीक है। डी को आपको बढ़ा लेनी है, ट्वेंटी फाइव के अराउंड कर लेनी है एंड विग्नेट को माइनस कर लेनी है, ठीक है, ट्वेंटी एट के करीब। एंड मिड पॉइंट को थोड़ी सी बढ़ा लेनी है एंड फेदर को थोड़ी सी बढ़ा लेनी है एंड फिर क्लियरिटी को थोड़ी सी बढ़ा लेनी है गाइस, ठीक है। एंड इतना कर लेने के बाद यहाँ पर एक ऑटो वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है तो आपकी जो फोटो है ऑटोमेटिक लाइट सेलेक्ट हो जाएगी, ठीक है। तो इतना ऑप्शन हो जाने के बाद अब हम अपने फोटो को snapseed में ऐप एडिट करने वाले हैं, ठीक है। तो snapseed ऐप में इसको शेयर कर लेते हैं। तो गाइस snapseed ऐप में हम इसको शेयर कर लेते हैं एंड snapseed भी आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा, तो वहाँ से डाउनलोड कर लेना। तो snapseed में अपने फ़ोटो को ला दिए एंड फोटो आ जाने के बाद यहाँ पर आपको पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करना है एंड सबसे ऊपर की तरफ एक टून इमेज का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो टून इमेज वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड इसके सेचुरेशन को बिल्कुल माइनस कर लेना है पूरा फुल एंड एमलेस को भी माइनस ट्वेंटी टू करीब कर लेना है एंड शेडो वाला ऑप्शन पे आके शेडो को माइनस ट्वेंटी फाइव करीब कर लेना है, ठीक है। एंड इतना कर लेने के बाद फिर राइट क्लिक करना है गाइस एंड यहाँ पर फेस पे ये जो ब्लैक इफेक्ट आ गया है इसको हटाने के लिए आपको इस वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, फिर व्यू एडिट पे क्लिक करना है एंड टून इमेज पे ब्रश पे एंड फिर इस वाला ऑप्शन पे क्लिक करके गाइस अपने फेस से एंड अपने स्किन से इसको इरेजर कर लेना, ठीक है। कुछ इस टाइप से चलाओगे तो जो फेस है इरेजर हो जाएगा। तो गाइस हम थोड़ा जल्दी जल्दी चला लेते हैं। सो फ्रेंड यहाँ पर हमारी जो पूरा फोटो है ये जो ब्लैक कलर का इफेक्ट था तो ये रिमूव हो गया है एंड रिमूव हो जाने के बाद फिर राइट क्लिक करेंगे एंड यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। तो गाइस बैक आ जाने के बाद अब हमको क्या करना है, अपने फेस को गोरा करना है। तो फेस को गोरा करने के लिए आपको क्या करना होगा, पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करके यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आपको सेलेक्टिव वाला, तो सेलेक्टिव वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड जहाँ पर आपको गोरा करना है वहाँ पर एक बार आपको क्लिक करना है और दोनों उंगली के सहायता से आपको इसको छोटा कर लेना है एंड ब्राइटनेस को जितने इंक्रीज करोगे उतना आपका फोटो गोरा होगा एंड कॉन्ट्रास्ट को माइनस एंड सेचुरेशन को भी माइनस कर लेंगे, ठीक है। एंड जहाँ जहाँ आपको गोरा करना है प्लस वाला ऑप्शन पे क्लिक करके वहाँ पर क्लिक करिएगा, ठीक है, एंड उसको गोरा कर लीजिएगा।
तो गाइस यहाँ पर हमारा जो फेस है गोरा हो चुका है, आप लोग देख सकते हो। अब इसमें हम क्या करना है, हमको येलो कलर का इफेक्ट डालना है। तो येलो कलर का इफेक्ट डालने के लिए पेंसिल आइकन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर कर्व वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। कर्व वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लेने के बाद कलर वाला ऑप्शन पे आएंगे एंड ब्लू वाला ऑप्शन पे आकर इसके पूरा इसको बीच पकड़ के इसको नीचे कर लेंगे, ठीक है। एंड फिर से कलर वाला ऑप्शन पे आएंगे एंड इस बार रेड वाला ऑप्शन पे आएंगे एंड इसको कुछ इस टाइप से ऐसे ऊपर कर लेंगे, ठीक है, इसको ऐसे पकड़ के। एंड ऊपर कर लेने के बाद फिर राइट क्लिक करेंगे एंड गाइस ये जो अपने फेस पे भी ये येलो इफेक्ट आ गया है, तो इसको हटाने के लिए व्यू एडिटर पे क्लिक करेंगे, कर्व वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, फिर ब्रश पे क्लिक करेंगे एंड इस वाला ऑप्शन पे क्लिक करके अपने फेस से एंड स्किन से हटा लेंगे, ठीक है, ऐसे ऐसे चला के। तो हम थोड़ा जल्दी जल्दी हटा लेते हैं। सो गाइस यहाँ पर हमारी जो इफेक्ट थी हट चुकी है एंड इफेक्ट हट जाने के बाद राइट क्लिक करेंगे एंड यहाँ से बैक आ जाएंगे। तो गाइस इतना ऑप्शन हो जाने के बाद एक png को ऐड करना है butterfly वाला, तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो वो png को डाउनलोड कर लेना। तो png को लगाने के लिए पेंसिल आइकन पे क्लिक करेंगे एंड फिर डबल एक्सपोजर पे क्लिक करेंगे और फिर प्लस वाला ऑप्शन पे क्लिक करके फोटो को ऐड कर लेंगे butterfly वाला, ठीक है। एंड ऐड कर लेने के बाद बीच वाला ऑप्शन पे क्लिक करके इसको ऐड वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। एंड इसको जहाँ पर हमको लगाना होगा वहाँ पर ऐसे लगा लेंगे। लगा लेने के बाद राइट क्लिक कर लेंगे। तो गाइस यहाँ पर हमारे जो फोटो है पूरा अच्छी तरह से एडिट हो चुके हैं। एंड इसको गैलरी में सेव करने के लिए आपको क्या करना होगा, शेयर वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो हमारी जो फोटो है थोड़ी देर में गैलरी में सेव हो जाएगी, तो सेव भी होगी। तो I hope guys कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसी photo editing से रिलेटेड वीडियो देखने को मिलती है। और हमको Instagram पे फॉलो नहीं करे हो तो Instagram का आईडी आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी एंड लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है Instagram का, तो वहाँ से भी फॉलो कर सकते हो। तो Instagram पे जरूर से फॉलो कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।